नमस्कार दोस्तों, दांत खाज खुजली से करोड़ों लोग परेशान रहते हैं और ये एक ऐसी बीमारी है जो आमतौर पर सभी लोगों को अपना शिकार बना लेती है। कई बार कुछ क्रीम लगा लेने से या कुछ एंटी फंगल पाउडर लगा लेने से ये ठीक हो जाती है, लेकिन कई बार ये ठीक ही नहीं होती। लोग एक पाउडर से दूसरा पाउडर, एक ट्यूब से दूसरी ट्यूब, एक क्रीम से दूसरी क्रीम ट्राई करते रहते हैं, फिर भी फ़ायदा नहीं मिलता, फिर लास्ट में सब कुछ छोड़ देते हैं। और कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं दांत खाज खुजली को मिटाने के लिए कि उनको लगाने के बाद इतना ज़्यादा जलन होता है कि दोबारा लगाने की हिम्मत नहीं होती। जब आप लगाते हो तो बहुत जलन होता है, उस समय थोड़ा सा आपको लगता है कि ये ठीक कर देगा, लेकिन दर्द भी आपको सहना पड़ता है और कुछ दिन के बाद फिर से खुजली चालू हो जाती है। तो दोस्तों, जो तरीका मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में आपको जानकारी नहीं होगी और यकीन मानिए 10 साल से भी ऊपर की अगर यह आपको बीमारी है, अब वो दाद है, खाज है, खुजली है, दिनाय है, रिंग वॉर्म है, जो भी हो, एक्जिमा है, ये बहुत तरह के होते हैं। एक तो लोगों को समझ में नहीं आता है कि मुझे दाद है कि दिनाय है, बस खुजाते रहते हैं। कुछ ऐसी जगह पर भी हो जाती है जहाँ पर आप पब्लिक प्लेस में खुजला भी नहीं सकते। दोस्तों, यह उपाय आप लोग ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर जो भी तरीका मैं आपको बताता हूँ सिंपल होता है, साधारण होता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। और यकीन मानिए पहले दिन से आप लोगों को इसका असर दिख जाएगा। और खुजली नई हो या पुरानी हो, उसको मिटाना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों, जब आपको खुजली हो जाती है, जब आप खुजलाते हो आपको बहुत आनंद आता है, वो वो ठीक नहीं होता, वो खुजलाने में अच्छा लगता है लेकिन उसका बुरा प्रभाव पड़ता है, यकीन मानिए, ये सच्ची बात है। दोस्तों, आपको इसके लिए क्या करना है कि आपको सबसे पहले जायफल लेना है। जायफल आपको आसानी से किसी भी स्टोर पर मिल जाएगा। जायफल ले लें, जायफल को ले आएँ अपने घर पे, उसका पाउडर बना लें और लगभग आधा चम्मच से आधा चम्मच, ये बहुत पावरफुल होती है, ये गर्म होती है, आधे चम्मच का आधा चम्मच आपको जायफल लेना है और उस जायफल में आपको मिलानी है लगभग आधा चम्मच का आधा चम्मच ही नीम का तेल। नीम का तेल ना मिले तो नारियल तेल से भी काम चला सकते हैं और इसको अपने दांत खाज खुजली पर रात में लगा लें। रात में अच्छे से लगा लें, रात भर लगा रहने दें, सुबह आप नहा लें। इतना आप करें, आप पाएंगे कि जायफल और नीम के तेल का यह प्रयोग या जायफल और नारियल तेल का यह प्रयोग आप लोगों के लिए बहुत काम आएगा। बहुत सारे लोगों को नीम ऑयल से थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, स्किन लाल पड़ जाती है, तो उन लोगों के लिए आप नारियल तेल का इस्तेमाल कीजिएगा। और अगर आपको नीम के ऑयल से कोई दिक्कत नहीं तो नीम के ऑयल वाला आप फार्मूला ही इस्तेमाल कीजिएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।